सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार। Saral Sanskrit Sugam Sanskrit में आपका स्वागत है। आज का ये जो वीडियो है ये अनुवाद से संबंधित होने वाला है। देखिए, अनुवाद को हम प्रश्नों के माध्यम से समझेंगे। अनुवाद करना सिखाना कोई एक दिन का काम नहीं है या एक वीडियो में आपको अनुवाद करना सिखाया नहीं जा सकता, क्योंकि अनुवाद करने के लिए आपको शब्द रूप आने चाहिए, आपको धातु रूप आने चाहिए, आपको वचन का, लिंग का, विभक्तियों का ज्ञान होना चाहिए, कारकों का ज्ञान होना चाहिए। इसके अतिरिक्त संख्यावाची शब्द, बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान अनुवाद के लिए होना आवश्यक है। वस्तुतः संस्कृत व्याकरण पर, Sanskrit grammar पर अगर आपकी पकड़ अच्छी है तो आप बिना किसी अलग से प्रयास के अनुवाद आराम से कर पाएंगे। और अगर आपको grammar अच्छे से नहीं आती, व्याकरण नहीं आती, तो अनुवाद में आपको थोड़ी कठिनाइयाँ आ सकती हैं। और इसे आप कैसे सीख सकते हैं? इसे आप बार-बार प्रैक्टिस से सीख सकते हैं। आज का जो ये वीडियो है इसमें मैंने तीस ऐसे प्रश्न रखे हैं जो पहले की परीक्षाओं में आ चुके हैं। तो यहाँ पर प्रश्न के माध्यम से मैं आपको ये सिखाऊंगी कि किस तरीके से आप जो प्रश्न आपका आएगा उनके चार ऑप्शंस में से आप ये पहचान पाएँ कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो अनुवाद करना वस्तुतः मैं आपको इस वीडियो में नहीं सिखाऊंगी, मैं आपको ये सिखाऊंगी कि आप स्मार्टली किस तरीके से चार ऑप्शंस में से एक सही अनुवाद वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए, अनुवाद से संबंधित जो प्रश्न आते हैं वहाँ पर ज़्यादातर कारकों से संबंधित प्रश्न ही होते हैं। कारक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है अनुवाद में, ये बात मैं आपको बार-बार कहती रही हूँ। तो एक तो आपको जब भी अनुवाद करें, पहली चीज़ ये है आप वचन पर ध्यान दें, कर्ता पर ध्यान दें, कर्म पर ध्यान दें, कौन से वचन में है, कौन से कौन सा कारक है, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखें। और दूसरी बात, जब आप अनुवाद करें, ऑप्शंस को देखें तो वहाँ पर देखें कि कोई अव्यय पद तो प्रयुक्त नहीं हुआ है, उसके योग में कौन सा कारक होता है। इसके अतिरिक्त और कोई इस प्रकार की धातु तो प्रयुक्त नहीं हुई है जिसके अर्थ में कोई दूसरा कारक होता है, या कोई ऐसा प्रसंग तो नहीं है जहाँ पर किसी विशेष कारक का प्रयोग संस्कृत में किया जाए। तो देखिए, हिंदी जो है उसमें और संस्कृत अनुवाद में शब्दों का कुछ अंतर आ सकता है। जरूरी नहीं है कि आप शब्दशः अनुवाद करें, भावार्थ का अनुवाद वस्तुतः होता है और इसमें कारक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो देखिए, पहला प्रश्न देखते हैं। ये जो सारे प्रश्न हैं ये सभी second grade, first grade, third grade चाहे किसी भी परीक्षा में आए हों, लेकिन आरपीएससी के द्वारा आयोजित परीक्षाओं में आ चुके हैं। तो आइए देखते हैं।
पहला प्रश्न है, राम मोहन से भोजन पकवाता है इत्यस्य वाक्यस्य संस्कृतानुवादः विद्यते। अब देखिए, आपको अच्छे से ये वाक्य देखना है, समझना है कि जो राम है वो करता है, लेकिन वो स्वयं काम नहीं करता, वो मोहन से भोजन पकवाता है। तो जब किसी और से कार्य करवाया जाए जहाँ पर कर्ता प्रेरक के रूप में हो, सिद्धांत कौमुदी में ये बहुत गहरा प्रसंग आता है कारक के संबंध में कि जब अणयंत कर्ता होता है तो किस प्रकार से कौन से कर्ता में किसका प्रयोग किया जाता है। तो देखिए ऑप्शंस देखिए, आप ऑप्शंस देखकर यहाँ पर पहचान सकते हैं। अगर आपको पच धातु के रूप आते हैं, अगर आपको राम के रूप आते हैं, मोहन के, भोजन के, तो आप आराम से बता पाएंगे कि कौन सा वाक्य सही है। पहला है रामः मोहनम भोजनम पचति। तो मोहनम का मतलब तो हो जाएगा कि मोहन कर्म है, यहाँ पर मोहन कर्म नहीं है क्योंकि मोहन से भोजन पकवाता है, तो एक तरीके से जो मोहन है वो करण हो गया है, साधक हो गया है भोजन पकाने में, तो कर्म का प्रयोग यहाँ पर नहीं होगा, तो ये हो जाएगा गलत। और पकवाता है में पचती का प्रयोग नहीं होगा क्योंकि जहाँ पर प्रेरणार्थक हो वहाँ पर णिच इत्यादि प्रत्यय हो जाते हैं, नयंत हो जाता है। और पाचयति, पाठयति, कारयति, करवाता है, पढ़ाता, पढ़वाता है, पाठयति, इस प्रकार के पद प्रयुक्त होते हैं करवाने, पकवाने इत्यादि के अर्थों में। तो पहला तो ये पचती है, इसीलिए पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। दूसरा है रामः मोहनाय भोजनम पाचयति, राम मोहन के लिए भोजन पकवाता है। अब पाचयति तो सही हो गया, लेकिन पकवाता है किसके लिए? मोहन के लिए। तो मोहन के लिए नहीं पकवाता, मोहन से पकवाता है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। अब तीसरा है रामः मोहनेन भोजनम पाचयति, और चौथा है रामः मोहनस्य भोजनम पक्षयति, राम मोहन का भोजन। अब अगर आप कारक के अर्थ पर जाएंगे तो इसका अर्थ हो जाएगा राम मोहन का भोजन पक्षयति, तो ये भी गलत है एक तरीके से तो, और मोहन का भोजन पकाता है तो ये भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो होगा रामः मोहनेन, राम मोहन से भोजनम पाचयति, भोजन पकवाता है। यहाँ पर कर्म है भोजन, ये जो प्रेरणार्थक करता है वो राम है और जो करने वाला है एक तरीके से साधक के रूप में है वो है मोहन। तो इस तरीके से यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा रामः मोहनेन भोजनम पाचयति। तो आप आराम से ये सेलेक्ट कर पाएंगे इन चार में से कि देखिए ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, सटीक है। अगला प्रश्न है मेरे घर के चारों ओर पर्वत हैं। तो इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? सही शुद्ध अनुवाद। तो अगर आप अच्छे से कारक आपने पढ़े हैं, बार बार हमारे साथ अगर आप जुड़े हुए हैं, तो निश्चित रूप से आप वाक्य देखकर ही पहचान गए होंगे कि ये क्या पूछना चाह रहे हैं। चारों ओर, चारों ओर के अर्थ के लिए क्या अव्यय प्रयुक्त होता है, क्या पद प्रयुक्त होता है? परितः। तो परितः के योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग होता है? द्वितीया का। अभितः, परितः, समया, निक्सा। तो अब सीधा सा है, हमको मेरे घर के चारों ओर पर्वत है, हमको घर के चारों ओर पर्वत है, तो घर जो पद है, गृह जो पद है, वो द्वितीयांत चाहिए, क्योंकि परितः के योग में द्वितीया होगी। दूसरी बात हमको देखनी है कि पर्वत हैं अर्थात बहुवचन का प्रयोग करना है। तो देखिए, अब हम पहले तो वचन देखेंगे तो सब में संति है, तो ये तो ऑप्शन हमारे पास रहा नहीं, इस हिसाब से तो ये सारे सही हो जाएंगे। अब हम देखेंगे द्वितीया कहाँ पर है, तो गृहस्य गृहात गृहे गृहम, तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? मम गृहम परितः पर्वता सन्ति। तो इस तरीके से आप कारकों के माध्यम से बहुत आसानी से संस्कृत अनुवाद कर सकते हैं। तीसरा प्रश्न है, चत्वारः कन्या चत्वारः फलानि खादन्ति इत्यस्य शुद्ध वाक्यम भविष्यति, इसका शुद्ध वाक्य क्या होगा? अब देखिए, वैसे तो ये शुद्ध वाक्य का वाक्य है, लेकिन इसको मैं चाहे तो इस तरीके से दे सकती थी आपको कि चार कन्याएं चार फल खाती हैं, इसका सही संस्कृत अनुवाद करिए। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पर जो ध्यान देने योग्य बात है वो ये है कि जो ये वाली चार कन्या के लिए जो चार पद प्रयुक्त होगा वो इसके अनुसार स्त्रीलिंग का प्रयुक्त होगा, और फल, चार फल, ये जो चार पद प्रयुक्त होगा फल के लिए, ये फल के अनुसार नपुंसकलिंग का प्रयोग होगा। तो ये ही दो बातें आपको इसमें ध्यान रखनी है। तो इसके लिए आपको पता भी होना चाहिए कि किस तरीके से चार के रूप चलते हैं। चत्वारः जो है ये पुल्लिंग का पद है, तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा। स्त्रीलिंग में होता है चतस्रः और नपुंसकलिंग में क्या होता है? चत्वारि। तो जो सही इसका अनुवाद होगा वो होगा चतस्रः कन्याः चत्वारि फलानि खादन्ति, चार कन्याएं चार फल खाती हैं। तो इस तरीके से आपको अनुवाद करते समय सारी चीज़ों का ध्यान रखना है, वचनों का, विभक्तियों का, कारक का, अगर कोई संख्यावाची शब्द प्रयुक्त है तो उसका, विशेषण के लिंग, विशेषण, हाँ, विशेषण के लिंग का कि वो विशेष्य के अनुसार है या नहीं है। तो यहाँ पर हमको ध्यान रखना है चतस्रः कन्याः चत्वारि फलानि खादन्ति, ये इसका सही अनुवाद हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, नमो भगवंतम वासुदेवम उपर्युक्त वाक्यस्य शुद्ध रूपम अस्ति। इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या है? या इस तरीके से आप इसको मत पढ़िए, आप इसको पढ़िए भगवान वासुदेव के लिए नमस्कार है, भगवान वासुदेव को नमस्कार है। इसका सही संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो नमः के योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग होता है? नमः के योग में चतुर्थी का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर वासुदेव पद और भगवान पद, इन दोनों के ही चतुर्थ्यंत पद प्रयुक्त किए जाएंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? नमो भगवती वासुदेवे, तो ये तो सप्तम्यंत है, ये गलत हो जाएगा। नमो भगवताम वासुदेवानाम, ये षष्ठी अंत वाला है, ये भी गलत हो जाएगा। अगला है नमो भगवतै वासुदेवै, तो ये भी गलत हो जाएगा। और द है नमो भगवते वासुदेवाय, तो सही हो जाएगा नमो भगवते वासुदेवाय। भगवते भगवान का जो बनेगा चतुर्थ्यंत वो बनेगा भगवते और वासुदेव का बनेगा वासुदेवाय। तो नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करके जो सही शुद्ध संस्कृत अनुवाद होता है वो होता है नमो भगवते वासुदेवाय। पांचवा प्रश्न है, परमात्मा की इस महिमा को देखो, संस्कृत भाषायां वाक्यस्य शुद्धानुवादः भविष्यति। इसका सही संस्कृत अनुवाद क्या होगा? परमात्मस्य इमाम महिमां पश्य, परमात्मायाः इमाम महिम्नः पश्य, परमात्मनः इमं महिमानं पश्य, या फिर परमात्मस्य इमं महिमा महिमनं पश्य। तो देखिए, इसके लिए एक तो आपको परमात्मा शब्द के रूप आने चाहिए, दूसरा महिमा आपको पता होना चाहिए कि महिमा के रूप किस प्रकार से चलते हैं, और ये पता होने के बाद आपको ये पता होना चाहिए कि पुल्लिंग का पद है, स्त्रीलिंग का है या नपुंसकलिंग का है, क्योंकि उसी के अनुसार फिर यहाँ पर इसका ये जो सर्वनाम है वो भी प्रयुक्त होगा। तो यहाँ पर आत्मनः के रूप जब चलेंगे परमात्मा की, तो षष्ठी में रूप बनेगा परमात्मनः इमं महिमानं पश्य। तो सही रूप क्या हो जाएगा, सही वाक्य क्या हो जाएगा? परमात्मनः इमं महिमानं पश्य, परमात्मा की इस महिमा को देखो। छठा प्रश्न है, मानव पुण्य का फल चाहते हैं। देखिए, इसमें आप देख के अगर आपको, अब इसमें आपको क्या ज्ञान होना चाहिए था, इसमें ये धातु रूप तो सब में सही लिखा है, इसमें आपको शब्द रूप का ज्ञान होना चाहिए कि किस प्रकार से आत्मा के रूप चलते हैं, किस प्रकार से और रूप चलते हैं। तो अगर आपको शब्द रूप आते हैं तो आप आराम से ये प्रश्न हल कर पाएंगे। अगला प्रश्न है, मानव पुण्य का फल चाहते हैं, अस्य वाक्यस्य संस्कृतानुवादः अस्ति। इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? मानवाः पुण्यं फलम् इच्छन्ति, मानवाः पुण्यस्य फलम् इच्छन्ति, मानवाः पुण्यफलम् एच्छन्ति, या फिर मानवाः फलं पुण्यम् इच्छन्ति।
तो यहाँ पर जो सही होगा वो होगा पुण्य का फल चाहते हैं। पुण्य का फल चाहते हैं तो जो सही अनुवाद होगा वो होगा मानवः पुण्यस्य फलम इच्छन्ति। पुण्य का फल चाहते हैं, पुण्य फल चाहते हैं। अगर इस प्रकार का वाक्य होता तो पुण्यम फलम हो जाता, लेकिन पुण्य का फल चाहते हैं तो हो जाएगा पुण्यस्य फलम इच्छन्ति, ऑप्शन नंबर ब। सातवां प्रश्न है, राम से धन स्वीकार करो इत्यस्य संस्कृतानुवादः अस्ति। इसका सही संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो राम से धन स्वीकार करो में राम से, राम से धन ले रहे हैं, अलग हो रहा है, तो यहाँ पर पंचमी हो जाएगी और सही जो इसका संस्कृत अनुवाद होगा वो होगा रामात धनम स्वीकरोतु। देखिए, एक तो है रामेण धनम स्वीकरोतु, दूसरा है रामेण धनः स्वीकरोतु, तीसरा है रामम धनेन स्वीकरोतु, या फिर रामात धनम स्वीकरोतु। तो आपको पता होना चाहिए धन जो पद है वो नपुंसकलिंग का होता है, तो जो सही वाक्य बनेगा वो बनेगा रामात धनम स्वीकरोतु, राम से धन स्वीकार करो। आठवां वाक्य है, आठवां प्रश्न है, द्युलोक और पृथ्वीलोक के बीच अंतरिक्ष है, उपर्युक्त वाक्यस्य संस्कृतानुवादः भविष्यति। तो अब जब आप वाक्य पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा कि यहाँ पर द्युलोक और पृथ्वीलोक के बीच अंतरिक्ष है। इसको हमने कारक के संबंध में ये वाक्य भी पढ़ा था। तो बीच के लिए कौन सा अव्यय प्रयुक्त होता है? अंतरा। और अंतरा के योग में कौन सी विभक्ति प्रयुक्त होती है? तो अंतरा के योग में अंतरा और अंतरेण दोनों के ही योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो अब अब हमको देखना है ऐसा वाक्य जिसमें द्युलोक और पृथ्वीलोक इन दोनों में ही द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया गया है। तो पहला जो ऑप्शन है वो हो जाएगा द्युलोकम पृथ्वीलोकम च मध्ये अंतरिक्षम अस्ति। अब हालांकि द्वितीयांत है ये, लेकिन यहाँ पर मध्य लिखा गया है, अंतरा प्रयुक्त नहीं किया गया, तो ये गलत हो जाएगा। द्युलोके पृथ्वीलोके च मध्ये अंतरिक्षम अस्ति, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। द्युलोकम पृथ्वीलोकम च अंतरा अंतरिक्षम अस्ति, ये हो जाएगा सही। हालांकि ये भी सही है, लेकिन ये बिल्कुल सटीक उत्तर है। अंतरा अव्यय का प्रयोग बीच के अर्थ में किया जाता है और अंतरा के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। तो ऑप्शन नंबर स यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए ये भी किससे संबंधित रहा? कारक से संबंधित। अगला प्रश्न है, वह सन्मार्ग पर चलता है, उपर्युक्त वाक्यस्य संस्कृतानुवादः, इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो देखिए पर चलता है, चलने के अर्थ में अभि और नी पूर्वक विष धातु का प्रयोग किया जाता है। अभिनिविशते इस प्रकार का पद यहाँ पर प्रयुक्त होगा और अभि और नी पूर्वक विष धातु का यो जहाँ पर प्रयोग हो वहाँ पर जो उसका आधार होता है उसकी कर्म संज्ञा हो जाती है, ऐसा कहता है अभिनिवेश निविशश्च सूत्र। तो उस सूत्र के अनुसार यहाँ पर द्वितीयांत पद प्रयुक्त होगा, आधार की कर्म संज्ञा हो जाएगी और जो सही इसका अनुवाद होगा वो होगा सह सन्मार्गम अभिनिविशते, वह सन्मार्ग पर चलता है। दसवां प्रश्न है, वह गुरुकुल में अध्ययन के प्रयोजन से रहता है। उपर्युक्त वाक्य से शुद्ध संस्कृतानुवादः स्यात्। इसका सही शुद्ध संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो देखिए, आपको अच्छे से वाक्य को देखना है कि रहता है किसके प्रयोजन से, अध्ययन के प्रयोजन से। तो रहने का प्रयोजन, रहने का हेतु क्या है? अध्ययन है। तो जब हमने तृतीय विभक्ति का अध्ययन किया था, वहां पे एक सूत्र हमने पढ़ा था हेतु। ये कहता था कि किसी भी हेतु में, किसी भी कारण में तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जाति, गुण, द्रव्य, वो हेतु कुछ भी हो सकता है, उसमें अगर वो हेतु है, वो कारण है, तो उसमें तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर एक तो सूत्र हो जाएगा प्रवृत्त होने वाला हेतु, और हेतु जो है उसमें तृतीयांत होगा, हेतु में तृतीया विभक्ति का प्रयोग होगा। और दूसरा जो यहाँ पर एक और सूत्र प्रवृत्त होगा वो है उपान अध्वांग वसह। एक सूत्र है जो कहता है कि उपपूर्वक वस धातु का अगर प्रयोग किया जाए तो जो आधार है उसकी क्या हो जाती है, कर्म संज्ञा हो जाती है और द्वितीया विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो क्या होगा, सह गुरुकुलम अध्ययनाय वसति, तो ये गलत हो जाएगा, वस्ती भी नहीं, उपवस्ती आएगा। और दूसरा अध्ययनाय नहीं आएगा, सह गुरुकुले अध्ययनम वसते, ये भी गलत हो जाएगा। सह अध्ययनेन गुरुकुलम उपवसति, तो सही ऑप्शन ये होगा। कर्ता में प्रथमा है, अध्ययनेन ये जो हेतु है इसमें हेतु सूत्र से तृतीया का प्रयोग होगा। गुरुकुलम यहाँ पर कर्म है और उपवस्ती के योग में इसकी कर्म संज्ञा होकर, आधार की कर्म संज्ञा होकर यहाँ पर द्वितीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है। तो जो सही वाक्य यहाँ पर प्रयुक्त होगा, बनेगा, वो होगा सह अध्ययनेन गुरुकुलम उपवसति। अगला प्रश्न है, सुरेश ने रमेश से सौ रुपए का कर्ज लिया है। उपर्युक्त वाक्य से शुद्धानुवादः चेतव्यः। तो आपको अच्छे से ध्यान दे, देना है इस वाक्य पर। इसमें ऋण लेने की बात हो रही है, कर्ज लेने की बात हो रही है। तो एक सूत्र आता है धारेर उत्तम ऋणः, जो कहता है कि धारी धातु, ऋण लेने के अर्थ वाली जो धारी धातु है उसका प्रयोग होने पर जो उत्तम ऋण होता है, जिसने ऋण दिया है उसकी क्या हो जाती है, संप्रदान संज्ञा हो जाती है, तो उसमें चतुर्थी विभक्ति होती है। तो यहाँ पर सुरेश ने रमेश से सौ रुपए का कर्ज लिया है, तो उत्तम ऋण कौन हो जाएगा, ऋण देने वाला कौन है, रमेश। तो यहाँ पर सुरेश तो कर्ता हो गया और इसकी हो गई संप्रदान संज्ञा। तो कौन सा वाक्य बनेगा, संप्रदान में चतुर्थी होगी। तो देखिए चतुर्थी हमको यहाँ पर दो दिखाई दे रही है, सुरेशः रमेशाय शतम धारयति और दूसरे, दूसरा हो जाएगा सुरेशः रमेशाय शतम नयति। नम, नयति का तात्पर्य लेता है, होता है, अवश्य है, किंतु हम यहाँ पर, मैंने आपको पहले भी बोला है, जब हम अनुवाद करेंगे तो हम शब्दशः अनुवाद पर नहीं जाएंगे, भावार्थ को समझेंगे। ऋण लेने के लिए धारी धातु का प्रयोग किया जाता है और उसके योग में संप्रदान संज्ञा होती है। तो जो सही वाक्य बनेगा वो होगा सुरेशः रमेशाय शतम धारयति, ऑप्शन नंबर ब। बारहवां प्रश्न है, वह नौकर पर क्रोध करता है, उपर्युक्त वाक्यस्य शुद्धानुवादः चेतव्यः। इसका शुद्ध अनुवाद क्या होगा? तो देखिए, क्रोध करता है, क्रुद्ध धातु के योग में क्रुद्ध ध्रुय ईर्षा असूया नाम यम प्रति कोपः, जिसके प्रति कोप होता है, जिसके प्रति क्रोध होता है, उसकी संप्रदान संज्ञा होकर उसमें चतुर्थी हो जाती है। तो वह किस पर क्रोध करता है? नौकर पर। तो नौकर जो है उसमें चतुर्थी विभक्ति का संप्रदान संज्ञा होकर चतुर्थी का प्रयोग होगा। तो पहला जो ऑप्शन है वो है सह नौकरो उपरि क्रुध्यति। हालांकि शब्दशः अगर आप जाएंगे तो ये सही हो जाएगा, लेकिन हमको यहाँ पर शब्दशः नहीं जाना है, कारकों का ध्यान रखना है। क्रुद्ध धातु के योग में जिसके प्रति क्रोध हो उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग ही होगा, तो ये वाक्य यहाँ पर गलत हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन है सह सेवके क्रुध्यति, तो ये भी गलत हो जाएगा। सेवक पर क्रोधित होता है तो उसके अनुसार तो ये सही है कि पर में कौन सा होगा, अधिकरण कारक होगा, लेकिन ये गलत हो जाएगा। स ऑप्शन है सह भृत्याय क्रुद्धयति, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। भृत्य होता है नौकर, नौकर पर, पर क्रोध करता है, तो नौकर में चतुर्थी संप्रदान होकर सह भृत्याय क्रुध्यति, इस प्रकार का वाक्य बन जाएगा। तो ऑप्शन नंबर स यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अध्यापक से गणित पढ़ता है, अस्य वाक्यस्य शुद्धानुवादः चेतव्यः, इसका शुद्ध अनुवाद क्या होगा? तो देखिए, वाक्य पढ़ते ही आपके दिमाग में सूत्र आ जाने चाहिए, तभी तो आपका जो पढ़ा हुआ है वो सार्थक है। अगर आपको वाक्य पढ़ने के बाद समझ नहीं आ रहा, आप ऑप्शंस देख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपको और ज़्यादा और ज़्यादा प्रैक्टिस की आवश्यकता है। तो मैं जब यहाँ पर वाक्य पढ़ती हूँ तो मुझे समझ आ जाता है ये कौन से कारक के संबंध में पूछना चाहता है। अब अध्यापक से गणित पढ़ता है तो पंचमी विभक्ति के प्रसंग में हमने पढ़ा था, एक सूत्र है आख्यातोपयोगे, जहाँ पर विधि पूर्वक विद्या स्वीकार की जाए वहां पर जो वक्ता होता है उसकी अपादान संज्ञा होती है। तो अध्यापक से गणित पढ़ता है, इसलिए जो वक्ता यहाँ पर है अध्यापक, उसकी अपादान संज्ञा होकर उसमें पंचमी का प्रयोग हो जाएगा। तो जो सही वाक्य यहाँ पर बनेगा वो बनेगा अध्यापकात् गणितम पठति, ऑप्शन नंबर ब। चौदहवां प्रश्न है, देवेश माता के लिए अच्छा है। अब देखिए यहाँ पर भी देखते ही समझ आ गया कि ये साधु के लिए पूछना चाहते हैं। तो साधु असाधु प्रयोगे च, ये सूत्र आता है सप्तमी के संबंध में। वो कहता है कि साधु और असाधु शब्द के योग में इनका प्रयोग होने पर सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो देवेश माता के लिए अच्छा है, अगर हम शब्दशः अनुवाद पर जाएंगे तो आपको चतुर्थी करनी पड़ेगी, किंतु अच्छा के लिए साधु शब्द प्रयुक्त होता है और उसके योग में सप्तमी होती है। तो मातृ जो शब्द है उसकी सप्तमी का रूप क्या बनेगा? मातृ। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा देवेशः मातृ साधु, ऑप्शन नंबर स। अगला प्रश्न है, केशों के लिए चमरी को मारता है, उपर्युक्त वाक्य से शुद्धानुवादः स्यात्, क्या सही इसका अनुवाद होगा? तो ये भी आप देखते ही समझ गए होंगे। यहाँ पर ये क्या पूछना चाह रहे हैं, निमित्तात् कर्म योगे च। ये सूत्र क्या कहता है कि जहां पर निमित्त भी बताया जाए किसी कर्म का, तो वहां पर निमित्त में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जिस प्रयोजन से कोई कार्य किया जाए तो उस प्रयोजन में सप्तमी का प्रयोग होता है। अब केशों के लिए चमड़ी को मारता है, क्या करता है? मारने का कर्म करता है, चमड़ी को मारता है। उस चमड़ी को मारने का कारण क्या है, प्रयोजन क्या है? उसके केश हैं। तो ये जो प्रयोजन है इसमें सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होगा। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा केशेषु चमरिम हंति, ऑप्शन नंबर द. अगला प्रश्न है, नदी के दोनों ओर खेत हैं इत्यस्य संस्कृतानुवादः अस्ति, इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो दोनों ओर के अर्थ में क्या प्रयुक्त होता है? अभितः, और अभितः के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। तो नदी द्वितीयंत जो नदी पद है वो हमको देखना है। तो पहला है नद्या द्विपर्यंतम क्षेत्रम अस्ति, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया क्योंकि खेत है ये बहुवचन का है, तो अस्ति होने से ये तो वैसे ही गलत हो गया। दूसरा है नदीम अभितः क्षेत्राणि सन्ति, तो ये बिल्कुल सही है। नदी का जो द्विवचन का द्वितीय विभक्ति एक वचन का रूप होगा वो होगा नदीम। अभितः यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है और ये बहुवचन है क्षेत्राणि सन्ति, तो सही ऑप्शन हो जाएगा नदीम अभितः क्षेत्राणि सन्ति, ऑप्शन नंबर ब।
सत्रहवां प्रश्न है, रोती हुई बालिका माता का स्मरण करती है इत्यस्य व्याकरण सम्मतः संस्कृतानुवादः अस्ति। इसका सही संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो देखिए, स्मरण करती है, ये पढ़ते ही आपको अधिगर्थ दयेशाम सूत्र याद आ जाना चाहिए। अधिगर्थ दयेशाम कर्मणि, जो क्या कहता है कि स्मरण अर्थ वाली धातुओं, दय और ईश धातुओं या इनके अर्थ वाली धातुओं के योग में कर्मणि, कर्म में क्या होता है, कौन सी विभक्ति होती है? षष्ठी विभक्ति होती है। तो क्या सही होगा यहाँ पर? षष्ठी विभक्ति का पद हमको देखना है। मातृ का षष्ठी का पद बनता है मातु, तो यहाँ पर हो जाएगा रुदती बालिका मातु स्मरति, रोती हुई बालिका माता का स्मरण करती है। अब देखिए यहाँ पर ये जो रुदती है ये पद किस प्रकार से बना है, ये अगर आपने प्रत्ययों को, इतना मैं आपको हिंट दे देती हूँ, ये किसी प्रत्यय से मिलकर बना है और कौन से प्रत्यय से मिलकर बना है ये आपको मुझे कमेंट करके बताना है, क्योंकि हमने प्रत्ययों को बहुत अच्छे से पढ़ा है। अभी जब हमने रिवीजन भी किया है प्रत्ययों का, वहाँ पर भी मैंने आपको बताया था कि इस तरीके के पद भी बनते हैं प्रत्ययों से मिलकर। तो आपको बताना है कि ये जो रुदती है ये किस धातु और किस प्रत्यय के योग से बना है। अगला प्रश्न है, तेज तेज में शांत होता है इत्यस्य शुद्धम संस्कृतानुवादम चिनुत। शुद्ध संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो तेज शब्द के रूप आपको आने चाहिए, तो आप ये प्रश्न हल कर पाएंगे। पहला ऑप्शन है तेजः तेजसी साम्यति, दूसरा है तेजः तेजे साम्यति, तीसरा है तेजः तेजे सात्यति, या फिर द है तेजः तेजस्मिन शांतयति। तो अगर तेज शब्द के रूप आपको आते हैं तो जो सही ऑप्शन होगा तेज तेज में शांत होता है, सप्तमी का जो पद बनेगा वो बनेगा तेजसी। तो ऑप्शन नंबर अ यहाँ पर सही हो जाएगा, तेजः तेजसी तेजसी शाम्यति, तेज तेज में शांत होता है। उन्नीसवां प्रश्न है, अध्ययन से हार मान रहा है इति वाक्यस्य संस्कृतानुवादः वर्तते। इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो देखिए, परापूर्वक जब जी धातु का प्रयोग होता है तो उसके लिए पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। ये बात सं, सं, सिद्धांत कौमुदी में विशेषतः बताई गई है, तो ये आपको याद रखना है। परापूर्वक जी धातु का अगर प्रयोग हो, पराजयते शब्द का अगर प्रयोग हो, तो वहां पर पंचमी का प्रयोग आपको करना है। तो अध्ययन से हार मानता है, मान रहा है, तो यहाँ पर जो सही वाक्य होगा वो होगा अध्ययनात् पराजयते। ऑप्शन नंबर ब यहाँ पर सही हो जाएगा। बीसवां प्रश्न है, बालक को लड्डू अच्छा लगता है, अस्य वाक्यस्य संस्कृतानुवादः अस्ति। बालक को लड्डू अच्छा लगता है, तो अच्छा लगना के लिए रुच धातु का प्रयोग होगा, और जब रुच धातु का प्रयोग होगा तो रुच्यर्थानाम प्रियमाणः, जो प्रियमाण है, जिसको रुचिकर लगे, उसकी संप्रदान संज्ञा होकर उसमें चतुर्थी का प्रयोग हो जाएगा। तो यहाँ पर चतुर्थ्यंत किसको अच्छा लगता है? बालक को। तो बालक में चतुर्थी का प्रयोग होगा। तो यहाँ पर जो सही वाक्य बनेगा वो बनेगा बालकाय मोदकम रोचते, बालक को लड्डू अच्छा लगता है। ऑप्शन नंबर स। इक्कीसवां प्रश्न है, पुत्र के साथ पिता आया इति वाक्यस्य संस्कृतानुवादो वर्तते, इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो देखिए, पुत्र के साथ पिता आया, साथ के योग में सह अव्यय का प्रयोग होगा और सह जहाँ पर होगा सहयुक्ते अप्रधाने, जो अप्रधान कारक है उसमें तृतीया विभक्ति हो जाएगी। तो पुत्र के साथ पिता आया, प्रधान कारक यहाँ पर है पिता, तो ये तो कर्ता हो जाएगा और अप्रधान है पुत्र, तो पुत्र में तृतीया विभक्ति का प्रयोग होगा। तो कौन सा सही होगा यहाँ पर? पुत्रेण सह पिता आगच्छत, ऑप्शन नंबर स। बाईसवां प्रश्न है, उसने दस दिन में आरोग्य प्राप्त किया, उपर्युक्त वाक्याय संस्कृतानुवादो अस्ति, इसका सही संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो आशा है आपको ये वाक्य पढ़कर सूत्र याद आ गया होगा। एक सूत्र हमने द्वितीया के संबंध में पढ़ा था, काला ध्वनो अत्यंत संयोगे, और तृतीया में एक और सूत्र आया था अपवर्गे च। काल और अध्वनवाची शब्दों में अत्यंत संयोग होने पर, निरंतरता का भाव द्योतित होने पर अगर फल की प्राप्ति भी हो जाए अपवर्गे च सूत्र से, तो तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हमको जो दस दिन ये कालवाची शब्द हैं, इनमें तृतीयांत तृतीया विभक्ति का प्रयोग करना है। तो जो सही वाक्य यहाँ पर होगा वो होगा सह दशभी दिनई आरोग्यम लब्धवान, उसने दस दिनों में आरोग्य प्राप्त किया। ऑप्शन नंबर अ यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पर देखिए सप्तमी विभक्ति है तो ये गलत हो गया। यहाँ पर दस दिनात पंचमी है, ये गलत हो गया। दस दिने ये सप्तमी है तो ये भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर जो सही होगा वो होगा, और वैसे भी लब्ध लब धातु से लब्धवान पद बन जाएगा तवतु प्रत्यय होकर, तो सही वाक्य हो जाएगा सह दशभी दिनई आरोग्यम लब्धवान। अगला प्रश्न है, कृष्ण राम से अधिक चतुर है, अस्य वाक्यस्य उचितः संस्कृतानुवादः अस्ति। इस वाक्य का सही संस्कृत अनुवाद क्या होगा? कृष्णः रामेण अधिकः चतुरः अस्ति, कृष्णः रामात् पटुतरः अस्ति, कृष्णः रामेण पटुः अस्ति, कृष्णः कृष्ण रामेण पटुतरः अस्ति। तो देखिए, पहली बात तो ये है कि तो यहाँ पर देखिए, ये जो वाक्य है इसमें दो का कंपैरिजन किया गया है, अर्थात कृष्ण राम से अधिक चतुर है। तो उसके जब दो का कंपैरिजन होता है, दो में से किसी एक की श्रेष्ठता को बताना होता है, तो तरप प्रत्यय का हम प्रयोग करते हैं। तो ये जो दोनों ऑप्शन है ये तो वैसे ही कट हो जाएंगे। अधिकः चतुरः, तरप प्रत्यय यहाँ पर प्रयुक्त नहीं हुआ है, यहाँ पर भी नहीं हुआ है, तो ये तो दोनों हो गए कट। अब पटुतरः पटुतरः इन दोनों में है, तो हमको देखना है कृष्ण राम से चतुर है, तो यहाँ पर पंचमी का प्रयोग होता है, तो ऑप्शन नंबर ब यहाँ पर सही हो जाएगा। अगर बहुतों में से किसी एक की श्रेष्ठता का निर्धारण करना हो तो फिर वहां पर षष्ठी या सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, किंतु यहाँ पर बहुतों में से नहीं अपितु दो का कंपैरिजन किया जा रहा है कि कृष्ण राम से अधिक चतुर है, तो जो राम है उसमें पंचमी का प्रयोग हो जाएगा और सही संस्कृत अनुवाद इसका होगा कृष्णः रामात् पटुतरः अस्ति। अगला प्रश्न है, इस बालिका को पढ़ना अच्छा लगता है। अब देखिए, पहली बात तो यहाँ पर क्या ध्यान देने योग्य है, अच्छा लगता है तो रुच धातु का प्रयोग करेंगे, और रुच धातु का प्रयोग जब होगा तो प्रियमाण, जिसको अच्छा लगता है उसमें चतुर्थी का प्रयोग किया जाएगा। तो यहाँ पर ये जो इस है सर्वनाम है बालिका के लिए, ये भी स्त्रीलिंग का ही प्रयुक्त करना है। तो हमको ऐसा वाक्य देखना है जिसमें स्त्रीलिंग का ही सर्वनाम हो और बालिका पद में भी चतुर्थी का प्रयोग किया जाए। तो देखिए बालिकाम तो ये गलत हो जाएगा, द्वितीयांत है। बालिकायाः ये षष्ठ्यंत है तो ये भी गलत हो जाएगा। एताम बालिकाम द्वितीयांत है तो ये भी गलत हो जाएगा। सही वाक्य जो होगा वो होगा अस्यै बालिकायै पठनम रोचते, इस बालिका को पढ़ना अच्छा लगता है, ऑप्शन नंबर द. अगला प्रश्न है, विद्या से हीन मनुष्य के जीवन से क्या लाभ? अस्य वाक्यस्य संस्कृतानुवादः अस्ति, इसका सही संस्कृत अनुवाद क्या होगा? विद्याहीनस्य नरस्य किम लाभं जीवितस्य, विद्याहीनस्य नरस्य कः लाभः जीवितेन, विद्याहीनस्य नरस्य जीवित्यै किम लाभम, या फिर विद्याहीनस्य नरस्य जीवितात् किम लाभम। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ देखनी है, इसमें एक बहुत ही स्पष्ट बात सामने आ रही है कि जो लाभ है, ये लाभ पद जो है ये घय प्रत्यय होकर बनता है और घय प्रत्यांत होने के कारण पुल्लिंग का होता है। तो लाभ जहाँ पर पुल्लिंग में प्रयुक्त है वो ही वाक्य सही होगा। यहाँ पर नपुंसक लिंग में लिखा गया है इन तीनों ही वाक्यों में, तो ये तीनों वाक्य गलत हो जाएंगे। जो सही वाक्य होगा वो होगा विद्याहीनस्य नरस्य कः लाभः जीवितेन, ऑप्शन नंबर ब।
छब्बीसवां प्रश्न है, बाघ को वृक्ष पर चढ़ना नहीं आता इत्यस्य संस्कृतानुवादः स्यात्। इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? व्याघ्रम वृक्षारोहणम न आगच्छति। तो अगर शब्दशः जाएंगे हम तो ये सही हो जाएगा, लेकिन ये गलत है। व्याघ्राय वृक्षे आरोहणम न आगतः आगच्छति, ये भी गलत हो जाएगा। व्याघ्रः वृक्षम आरोढुम न शक्नोति, और द ऑप्शन है व्याघ्रस्य वृक्षारोहणः न शक्यः। तो जो सही संस्कृत अनुवाद होगा वो होगा व्याघ्रः वृक्षम आरोढुम न शक्नोति, बाघ को वृक्ष पर चढ़ना नहीं आता। ऑप्शन नंबर स। सत्ताईसवां प्रश्न है, सच बोलने वालों की सदा जीत होती है। इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? सत्यवक्ता सदा जयंती, सत्य सत्यवक्तु सदा जयंती, सत्यवक्तारः सदा जयंती, या फिर सत्यवक्तारम सदा जयंती। तो सच बोलने वालों की, ये कर्ता हो जाएगा कारक, लेकिन बहुवचन का पद होगा। और वक्ता जो है, वक्त्री जो पद है उसके रूप किस तरह से चलते हैं? बहुवचन में जो उसका पद होता है वो होता है वक्तारः, प्रथमा बहुवचन में। तो सही ऑप्शन यहाँ पर होगा सत्यवक्तारः सदा जयंती, सच बोलने वालों की सदैव जीत होती है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, गंगा नदी हिमालय से निकलती है, अस्य संस्कृतानुवादो अस्ति। तो यहाँ पर हिमालय से नदी निकलती है, तो नदी प्रकाशित होने के अर्थ में भुवः प्रभुवः सूत्र यहाँ पर प्रवृत्त हो जाएगा और जहाँ से नदी निकलती है उसकी अपादान संज्ञा होकर उसमें पंचमी का प्रयोग होगा। तो सही क्या होगा यहाँ पर? जो हिमालय से गंगा निकलती है तो हमको देखना है कि जो हिमालय है उसके लिए पंचमी अंत वाला पद प्रयुक्त किया जाए। तो देखिए हिमवतः इस प्रकार का पंचमी का पद बनता है हिमालय में, तो हिमवतः हिमवतः, तो ये दोनों ऑप्शन तो पहले ही गलत हो गए क्योंकि इस तरीके के पद बनते नहीं हैं। अब हमको पूरा देखना है। गंगायाम नदी, गंगा की नदी, गंगायाम यहाँ पर सही विभक्ति का प्रयोग नहीं किया गया। गंगा नदी इस तरीके से गंगा नदी हिमालय से निकलती है, तो इसके लिए जो सही हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर अ, गंगा नदी हिमवतः प्रभवति। उनतीसवां प्रश्न है, विद्वान का सर्वत्र आदर होता है इत्यस्य संस्कृतानुवादः चेतव्यः। इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? विद्वानः सर्वत्र पूज्यते, विद्वांसः सर्वत्र पूज्यते, विदुषः सर्वत्र पूज्यन्ते, या फिर विद्वान सर्वत्र पूज्यते। तो इसमें आपको विद्वान शब्द के रूप आने चाहिए, किस प्रकार से चलते हैं। यहाँ पर हम देखें कि विद्वान का सर्वत्र आदर होता है, विद्वान का एक वचन का पद है तो एक वचन में जब रूप चलेंगे तो पद यहाँ पर हो जाएगा विद्वान, इस प्रकार से। और सर्वत्र पूज्यते, सर्वत्र आदर होता है, सर्वत्र पूजा जाता है। तो ऑप्शन नंबर द बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। और अंतिम प्रश्न है, ज्ञानी जन पाप से डरते हैं, अस्य शुद्धम संस्कृतानुवादम चेतव्यः। इसका सही शुद्ध संस्कृत अनुवाद क्या होगा? ज्ञानी पापाद बिभीतः, ज्ञानिनः पापात् बिभेति, ज्ञानिनः पापाद बिभ्यति या फिर ज्ञानिनः पापाद बिभ्यन्ति। तो देखिए, एक तो बात, तीन चीजें यहाँ पर आपको आनी चाहिए। पहली तो बात है कि भयार्थक धातु है, त्रा धातु है, भी धातु है, तो इसके अर्थ, इसके योग में क्या हो जाएगा? भित्रा अर्थानाम भय हेतु, जो भय का हेतु है उसमें अपादान संज्ञा होकर उसमें पंचमी होगी। तो किससे डरते हैं? पाप से डरते हैं। डरने का कारण क्या है? पाप। तो पाप की अपादान संज्ञा होगी, पाप में पंचमी होगी। तो चारों ही ऑप्शन में पाप में पंचमी है, तो ये तो ठीक है। अब ज्ञानी जन पाप से डरते हैं, इसका तात्पर्य ज्ञानी यहाँ पर ज्ञानी जन जो पद है ये किसमें है? बहुवचन में है। तो हमको ज्ञानी शब्द के रूप आने चाहिए, बहुवचन में क्या होता है। और इसके अतिरिक्त डरते हैं, विभेति जो भी धातु है उसके रूप भी हमको आने चाहिए, तब हम सही ऑप्शन तक पहुंचेंगे। जो भी धातु है उसके रूप चलते हैं बिभेति बिभीतः बिभ्यति, तो बहुवचन में जो पद बनता है वो बनता है बिभ्यति। और ज्ञानी में बहुवचन में प्रथमा एक वचन में, प्रथमा बहुवचन में पद बनेगा ज्ञानिनः, तो सही ऑप्शन होगा ज्ञानिनः पापाद बिभ्यति, ऑप्शन नंबर स। ये बहुवचन है, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि भी धातु के रूप थोड़े अलग तरीके से चलते हैं। तो इस तरीके से ये तीस प्रश्न है। मुझे आशा है कि इन प्रश्नों से आप ये समझ गए होंगे कि आपको किस तरीके से अनुवाद करना है। अगर आपको शब्द रूप धातु रूप नहीं आते तो किस तरीके से आपको उत्तर तक पहुंचने का प्रयास करना है, अच्छे से वाक्य को समझना है कि कौन से कारक को ये जानना पूछना चाहते हैं, कौन सी क्या उसके साथ प्रयुक्त करवाना चाहते हैं। और उसके बाद चारों ऑप्शंस को देखकर जो भी आप में जो चीज़ आपको गलत लगती जाए उसको कट करते जाना है और सही ऑप्शन तक पहुंचना है। तो अनुवाद के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है, देखिए बेसिक नॉलेज जो आपको होनी चाहिए, उसके अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है वो हो जाता है कारक। इस कारक से संबंधित जो वीडियो है वो अगला वीडियो होगा। तो आज के इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपके कोई सुझाव हैं तो कमेंट्स अवश्य करें। आपके ऐसे मित्र जो किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी संस्कृत भाषा से कर रहे हैं उनके साथ भी आप इन वीडियोस को शेयर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में जो बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसे भी दबाएं। और उसको दबाने के बाद तीन ऑप्शंस आपको दिखेंगे, तो वहाँ पर ऑल को टच कर दें। ये घंटी दबाने के बाद यहाँ से जो भी वीडियो या जो भी सूचना अपलोड होगी चैनल पर, उसके लिए आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।